नमस्कार दोस्तों, ExamDream में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज है पंद्रह मार्च और UP Police Radio Operator की जो फॉर्म सबमिशन की लास्ट डेट थी वो आज की डेट थी पंद्रह मार्च की। पर आज अभी शाम को ही आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की वेबसाइट पर इन्होंने एक नोटिस जारी की है जिसमें कि इसकी लास्ट डेट और फीस जमा करने की अंतिम तिथि के संदर्भ में सूचना जारी की गई है। आप देख सकते हैं आज की तारीख पड़ी हुई पंद्रह मार्च दो हज़ार बाईस। सबसे पहली नोटिस है प्रधान परिचालक की और नेक्स्ट जो नोटिस है वो सहायक परिचालक की और इसके नीचे आप देख सकते हैं यह है कर्मशाला कर्मचारी की। तो इसमें क्या सूचना प्रदान की गई है इसकी पीडीएफ को हम खोल कर देखते हैं। तो हमने ये खोल लिया है सहायक परिचालक के पदों पर सीधी भर्ती 2022 के अंतर्गत मात्र आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि के संबंध में। तो इसमें आप नीचे आएंगे जब तो देखेंगे उत्तर प्रदेश पुलिस रेडियो संवर्ग में सहायक परिचालक के पदों पर सीधी भर्ती 2022 के अंतर्गत तेरह सौ चौहत्तर रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञप्ति के अंतर्गत आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि दिनांक 15 मार्च 2022 तक निर्धारित की गई थी और उक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु कतिपय अधिकारियों द्वारा पंजीकरण अभ्यर्थियों द्वारा पंजीकरण करने की उपरांत आवेदन शुल्क जमा नहीं किया गया। मतलब कई लोगों ने अभी तक आवेदन शुल्क जमा नहीं किए हैं। ऐसे समस्त पंजीकृत अभ्यर्थियों के लिए आवेदन शुल्क जमा करने एवं आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि को सात दिवस और बढ़ाते हुए दिनांक 22 मार्च 2022 किए जाने का निर्णय लिया गया है। मतलब कि अब आपको जो आवेदन पत्र सबमिट करने की और आवेदन शुल्क जमा करने की जो अंतिम तिथि है उसको सात दिवस और बढ़ा दिया गया है। तो जो लास्ट डेट है वो आपकी है 22 मार्च तक। अतः अभ्यर्थीगण उपरोक्तानुसार दिनांक 22 मार्च तक ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा कर आवेदन पत्र सबमिट कर सकते हैं। मतलब जिन्होंने अभी तक इसकी ऑनलाइन फ़ीस जमा नहीं की है वो इसकी ऑनलाइन फ़ीस जमा कर सकते हैं। और ये जो आवेदन के लिए जो सूचना आई है ये सहायक परिचालक के लिए, कर्मशाला कर्मचारी के लिए और प्रधान परिचालक यांत्रिक के तीनों पदों के लिए ही सूचना आई हुई है। पर अभी हम देख रहे हैं सहायक परिचालक की और यही सेम कर्मशाला कर्मचारी और प्रधान परिचालक के लिए भी है। तो जिन्होंने अभी तक इसके लिए फ़ीस सबमिट नहीं की है तो वो 22 मार्च तक इसके लिए फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। तो आप इस सूचना को देख लीजिए। इसको आप उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये सब थी जानकारी कि आप इसके लिए जो आवेदन है उस सॉरी मतलब फीस सबमिट करने की जो अंतिम डेट है वो 22 मार्च बढ़ा दी गई है। तो आप सबको ये सूचना प्रदान करनी थी दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि सभी दोस्तों को पता चल जाए कि इसकी जो फॉर्म भरने की सॉरी फीस सबमिट करने की अंतिम तिथि है वो 22 मार्च तक हो गई है। तो इसको वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।